राइट सैमसंग फाइनली वो कर रहा है जो आज तक एप्पल कर ही नहीं पाया। गैलेक्सी S24 ultra के लिए लोगों के अंदर बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट भरी है, कैसा होगा क्या होगा, और डीसी को देखने के लिए सैमसंग बहुत ज़्यादा हाइप क्रिएट कर रहा है। सैमसंग S23ultra के बारे में कुछ मस्त चीज़ बताऊंगा। नहीं नहीं नहीं, हम डिजाइन और डिस्प्ले के बारे में बात नहीं कर रहे हैं, वो तो मस्त है ही। हम बात करें इंपॉर्टेंट इंप्रूवमेंट के बारे में। अच्छा, 2023 में सबसे ज़्यादा क्या ट्रेंड पर रहा है, वो है एआई। और आजकल लगभग सभी लोग जो कि सोशल मीडिया का यूज करते हैं सब एआई का यूज कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पे सैमसंग ने एक नेक्स्ट लेवल चीज सोची है। वो सैमसंग S24 series में एक ऐसा पावरफुल एआई डालेंगे जिसे देखकर लोग हिल जाएंगे। हाँ, सच में Samsung Galaxy S24 series के लिए कुछ ना कुछ एआई टेक्नोलॉजी डेवलप कर रहा है। और जहां तक न्यूज में मिली है उससे लगता है कि ये पक्का ही सॉफ्टवेयर के साथ लगाया जाएगा, जिसमें एक तुम्हारा स्मार्टफोन एकदम स्मार्ट हो जाएगा। और सैमसंग वो कर रहा है जो अभी तक एप्पल नहीं कर पाया। और एप्पल के तो झूठे वादे छोड़ ही दो, क्योंकि दिखाया गया था कि दोनों ब्रांड अगले बड़े फ्लैगशिप के लिए स्टैक बैटरी लगाएंगे, यानी कि स्टैक बैटरी टेक्नोलॉजी लगाएंगे। और एप्पल ने ये कहा था कि apple iPhone 16 सीरीज के लिए ये स्टैक बैटरी लगी होगी। But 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 game तो यहाँ चेंज हो गया कि सैमसंग S24 series में स्टैक बैटरी लग के आएगी। और इसका सीधा सीधा मतलब ये हो जाता है कि S24 वो मोबाइल होगा जिसमें पहली बार स्टैक बैटरी का यूज किया गया है, जबकि iPhone15 सीरीज को बड़े बैटरी का बूस्ट मिल रहा है। और वो धीरे धीरे इतने मोटे होते जाएंगे जिन्हें आप हाथों में संभाल भी नहीं पाओगे, क्योंकि उनमें स्टैक बैटरी तो लगी नहीं। और हाँ, सैमसंग इस बार अपने फोन्स में 65 वाट का चार्जिंग प्रोवाइड कराएगा, जो कि S24ultra और Samsung Galaxy S24 plus के लिए होगा। और lastly Samsung Galaxy S33 FE के लिए थोड़ा सा सीरियस है इस फाउंडेशन फोन से, क्योंकि हम देख सकते हैं कि यह फोन एक्सपेक्टेड से पहले रिलीज हो सकता है।